Aptus value housing finance IPO, तो ये है फोर्थ IPO जो कि पिछले दो दिन में चार IPO आ चुके हैं। कल दो IPO आए थे और आज दो IPO आए हैं, तो टोटल चार IPO. पीछे भी चार IPO चले गए हैं और ये चार IPO और आ गए हैं। IPO से जुड़ी हर अपडेट आपको यहाँ पे मिलती रहती है। तो अभी हम Aptus value housing housing finance का जो है रिव्यू करने वाले हैं। कैसा है ये IPO, क्या करना चाहिए, कुछ चीज़ें हैं इस इस कंपनी के बारे में वो जान लेते हैं। Aptus Value Housing Finance, one of the largest housing finance companies in South India, is planning to raise सत्ताईस सौ अस्सी करोड़ रुपए का ये IPO है और एक लार्जेस्ट कंपनी है साउथ इंडिया में, ठीक है। हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है साउथ इंडिया की, एक लार्जेस्ट कंपनी है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें और हैं इस कंपनी को लेके, वो भी जान लेते हैं। तो इशू साइज़ तो आपने जान लिया कि सत्ताईस सौ अस्सी करोड़ रुपए का है और यहाँ पे इस IPO की जो ओपनिंग है वो 10 अगस्त से 12 अगस्त तक चलने वाली है। 10 अगस्त आज है, हो गई है। रिटेल में 35% का है। प्राइस बैंड की अगर बात करें 346 से लेके तीन सौ तिरपन का पर शेयर है, 346 टू 353। और अगर यहाँ पे मिनिमम इन्वेस्टमेंट की हम बात करें 14,826 आपको मिनिमम इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ये हो गई कुछ बेसिक सी details Aptus value housing finance को लेके। अब बात कर लेते हैं कुछ चीज़ें और भी हैं इस कंपनी के बारे में। किसी भी कंपनी की कहते हैं ना कि अगर हमें उसकी सब कुछ जानना है ना तो उसका हमें प्रॉफिट रेवेन्यू भी उस पर भी नज़र डालनी चाहिए। तो Aptus value housing finance का अगर हम रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट की बात करें, फाइनेंशियल ईयर 2019 का आप देखो ग्राफ देखो बढ़ता जा रहा है हर साल। अब जरा गौर से देखना, रेवेन्यू हुआ 2019 में 324 करोड़ का, प्रॉफिट हुआ 112 करोड़ का। 2020 में 500 करोड़ का रेवेन्यू हुआ, 211 करोड़ का जो है प्रॉफिट हुआ। 112 से 211 करोड़ हो गया 2020 में, 211 से दो करोड़ प्रॉफिट हो गया अभी 2021 का, अभी 2021 पूरा भी नहीं हुआ है, ठीक है। और छह सौ सैंतीस करोड़ रेवेन्यू हो गया 2021 में। तो ग्राफ देखो कैसे बढ़ा है, ऐसे ऐसे ऐसे। तो अब आने वाले टाइम में ये और ऊपर जा सकता है, ठीक है। फिर भी IPO को अगर हम नज़र रखें, इस कंपनी की चीज़ें देखें तो कंपनी की सब चीज़ें ठीक हैं। एक housing largest housing finance company है और कुछ चीज़ें और हैं वो भी जान लेते हैं। Number of branch in particular states, total 190 branch हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो तो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका।
ये स्टेट्स हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो 79 इनकी जो ब्रांच है वो तमिलनाडु में है, ठीक है। तो साउथ इंडिया में कंपनी का मतलब ज़ोरों शोरों से काम है, आप ऐसा समझ सकते हो। साउथ इंडिया, तमिलनाडु का ये ग्राफ है, 79 ब्रांच है तमिलनाडु में। आंध्र प्रदेश का 65 ब्रांच, तेलंगाना की अगर हम बात करें तो 25 ब्रांच हो गई, और यहाँ पे कर्नाटक में है 21। तो पूरा साउथ इंडिया कवर कर रखा है कंपनी ने। तो ये है Aptus value housing finance company, south India की एक लार्जेस्ट हाउसिंग फाइनेंस कंपनी। अब इस IPO के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आप किसी प्लेटफॉर्म से अप्लाई कर लो, लेकिन जो प्रोसीजर है वो लगभग सेम रहता है। प्राइस रेंज इस, इस Aptus value housing finance की 346 से 353 है। 14,532 का यहाँ पे आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना है। मिनिमम क्वांटिटी आपको शेयर्स की 42 मिलेंगी। 10 से 12 अगस्त चलने वाला है और 10 से 5 पीएम आप अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई कैसे करना है और IPO अब तक का अगर डेटा देखें, पाँच बज के पंद्रह मिनट तक का डेटा zero point thirty thirty three times जो है सब्सक्राइब हो चुका है रिटेल कैटेगरी में। तो अभी दो दिन है, आज ही लॉन्च हुआ है, तो कल का दिन भी है, परसों का दिन भी है। कल के दिन के बाद थोड़ी सिचुएशन क्लियर होगी कि कितना सब्सक्राइब होता है, ठीक है। और मैं आपको बता चुका हूँ लार्जेस्ट हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है साउथ इंडिया की। साउथ इंडिया में ज़्यादा मतलब काम है। और यहाँ पे तीन स्टेप्स हैं अप्लाई करने के लिए। आपका अकाउंट रेडी होना चाहिए, केवाईसी कंप्लीट होना चाहिए, आपकी सब चीज़ें यूपीआई आईडी आपके पास होनी चाहिए। अगर आप किसी भी प्लेटफॉर्म से अप्लाई करते हो तो जो स्टेप्स हैं वो तीनों स्टेप्स, ये सिंपल स्टेप्स हैं, इन्हीं को फॉलो करना पड़ेगा आपको, चाहे आप किसी भी प्लेटफॉर्म से अप्लाई करो। और साथ के साथ कुछ चीज़ें और हैं कि लिस्टिंग कब होगी वो भी जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे 12 अगस्त को ख़त्म होगा, 18 को अलॉटमेंट मिलेगा, 20 को रिफंड और 24 तारीख को होगी लिस्टिंग। तो ये है हाउसिंग फाइनेंस का share Aptus value housing finance India limited. अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी सवाल है तो आप पूछ सकते हो। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।